ऐसे लोगों से संभल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ है और आपके पीछे आपके खिलाफ है जब कुछ समझ ना आए तब सांत बैठ कर खुद को समझ लेना चाहिए जो लोग सब के होने का दावा करते हैं वो कभी किसी के नहीं होते और जो किसी एक के होते हैं वो कभी दूसरे के हो ही नहीं सकते जो मिल रहा है तुम्हें वही तुमारे लिए बहतर है ये तुम नहीं जानते पर देने वाला बखू भी जानता है पतजर भी हिस्सा है जिन्दगी का, फर्क सिर्फ इतना है, कुदरत में पत्ते सूखते हैं और जिन्दगी में रिष्टे अक्सर वही हाथों को जला देते हैं, जिने हम हवाओं से बचा रहे होते हैं जिन्दगी एक रंग मंच है साहब, किरदार ऐसा निभाओ कि पर्दा गिरने के बाद भी तालिया बस्ती रहे बदले की भावना रखने का मतलब होता है, खुद के जखमों को ताजा रखना सही वक्त पर पिये गए करवे भूट, अक्सर जिन्दगी मीठी कर देते हैं आपका कोई अपना ही होगा, जिन्दगी ने रुलाया भी उसी को है, जो हसते हुए बहुत अच्छे लगते हैं वहाँ पर आपका ना होना ही बहतर है, जहाँ पर आपकी कद्र नहीं होती आज कल के रिष्टे सुड़ी मुखी के फूल ये से होते हैं, जिदर ज्यादा फाइजा मिले उधर भूम जाते हैं उधार बनो, पर खुद को इस्तेमाल मत होने दो, प्यार करो, मगर खुद को ठेस ना लगने दो विश्वास करो, मगर भोले मत बनो, दूसरों की सुनो, मगर खुद की आवाज खोने मत दो जब रिष्टा तूटता है, जब सिर्फ इंसान नहीं मरता, इंसानियत भी मर जाती है जो लोग चादर से ज़्यादा पैर फैलाते हैं, उनके एक दिन हाथ फैलाने के दिन आते हैं गलती पीट की तरह होती है, खुद के स्वाए बाकी सब की दिखती है उमीद एक ऐसी उड़जा है, जिससे जिन्दगी का कोई भी अन्धेरा रोशन किया जा सकता है भूल जाते हैं वो लोग हमें, जिनके लिए हम पूरी दुनिया को भूल जाते हैं दिल से ज़्यादा महफूद जगह नहीं है दुनिया में, मगर सबसे ज़्यादा लोग लापता भी यहां से होते हैं लगाओ, उस घाओ का नाम है, जो कभी भरता ही नहीं कुछ ऐसे भी स्वार्थी लोग है इस जहां में जो खुद किसी से रिष्टा निभा नहीं सकते पर दूसरों के रिष्टे पर उंगलिया उठाते रहते हैं बड़ी सस्ती है मौत साहब हर मोर पर मिल जाती है कीमत तो जिन्दगी की है तलासने में पूरी जिन्दगी गुजर जाती है जलने वालों से ही बरकत है जनाब अपना कहने वाले तो सिर्फ काम परने पर ही याद करते हैं समाज एक ऐसा बाजार है जहां सलाह थोक में और सहयोग ब्याज पर उपलब्ध है जिन्दगी की दोड़ भी बड़ी अजीब है जीत जाओ तो अपने छूट जाते हैं और हार जाओ तो अपने ही पीछे छोड़ जाते हैं आशु आये तो खुद ही पोचना लोग पोचने आयेंगे तो सौधा कड़ेंगे अडेले से कड़वे लोग मुसीबत में अक्सर काम आ जाते हैं और सक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर धोका दे जाते हैं सखाई देने में अपना वक्त बरबाद मत कीजिए त्योंकि लोग वही सुनते हैं जो वो सुनना चाहते हैं मुझे लगा था कि मैं बहुत खुश नसीब हूँ सब मुझे चाहते हैं पर बाद में पता चला कि चाहते तो सब हैं पर सिर्फ अपने मतलब के लिए अगर जिन्दगी को समझना है तो पीछे देखो और यदि जिन्दगी को जीना है तो आगे देखो जिने मंजिलों की फिक्र होती है वो रास्ते में आने वारे लॉरी पॉप नहीं चुशते लिबास से मत तै करो तुम मेरी हैसियत को अभी कफन ओड लूँगा तो कंदे पर उठाए फिरोगे आदमी की सबसे बड़ी मुर्खता उसे खबर नहीं होती पल की पर उमीद लगाता है कल की जिस दिन आपका काम आपके मूर्ख से ज़्यादा जरूरी हो जाएगा उस दिन आपको सफल होने से कोई नहीं रोख सकता सफलता का कोई रहस्च नहीं है यह पूरी तैयारी कड़ी महनत और लगातार संघर्ष का परिणाम है सच्चाई हमेशा खामोस इंसान के अंदर मिलती है जूटे लोग हर वक्त अपने जूट को दवाने यह तू कोशिस करते हैं लोग क्या कहेंगे पहले दिन हसेंगे दूसरे दिन मजाक उड़ाएंगे और तीसरे दिन भूल जाएंगे इसलिए लोगों की परवा मत करो करो वो जो उचित हो जो तुम चाहते हो जिसमें तुम खुश हो मुझे हर किसी के सामने खुद को अच्छा सावित करने का सौक नहीं है मैं उनके लिए अनमोल हूँ जो मुझे समझते हैं जिन्दगी में टैंसन ही टैंसन है फिर भी इन लगों पर मुझकान है क्योंकि जीना जब हर हाल में है तो मुझकुडा कर जीने में क्या नुक्सान है